जब भी हम कोई भी Company Incorporation करने के लिए डॉक्यूमेंट सबमिट करते हैं, जैसे स्पाइस पार्ट बी हो गया या फिर अजाइल प्रो हो गया, तो क्या होता है कि हमें जब एरर आता है Prescrutiny error, तो हमें समझ में नहीं आता कि एक्चुअली एक Prescrutiny error कहाँ पे है, मतलब इसका सोल्यूशन कहाँ पे है, क्योंकि हमने तो Prescrutiny करके ही सबमिट किया हुआ रहता है फॉर्म और फिर भी एरर दिखाता है Prescrutiny error. तो जो भी नए प्रोफेशनल्स हैं उनको समझ में नहीं आता है कि ये एरर का सोल्यूशन क्या है। तो आज इस वीडियो में बताऊंगा कि इसका सोल्यूशन क्या है। देखिए मैं आपको एग्जांपल दिखाता हूँ। जैसे हम वेबसाइट के ऊपर आते हैं एमसी के ऊपर और वहाँ पे हम डॉक्यूमेंट्स अपलोड करते हैं कैसे के लिए, Company Incorporation करने के लिए, चाहे फिर वो नॉर्मल हो चाहे फिर आपका रिसबमिशन हो। तो हम क्या करते हैं, नीचे लिंक्ड फॉर्म के जरिए हम डॉक्यूमेंट्स अपलोड करते हैं। तो देखिए मेरा अभी मेरे केस में रिसबमिशन है तो मैं एस आर एन डाल देता हूँ और डॉक्यूमेंट्स अपलोड कर देता हूँ। अभी मेरे केस में ये फार्मर प्रोड्यूसर कंपनी है, इसलिए तीन ही फॉर्म्स मुझे अपलोड करने पड़ते हैं, एक स्पाइस पार्ट बी, एक अजाइल प्रो और दूसरा तीसरा I N C nine. तो देखिए अभी एरर आपको दिखाता हूँ प्रैक्टिकली, वो भी आपको भी ऐसा आता होगा, इसका सोल्यूशन भी बताऊंगा मैं। ओके, देखिए अब मैं अब मैं अपलोड करने की कोशिश करता हूँ तो एरर क्या आता है। एरर वही जो आप लोगों को आता होगा, Prescrutiny का एरर। ओके, तो ये क्यों आता है मालूम है क्या फ्रेंड्स? जब भी हम देखिए पहले हम क्या करते हैं, पार्ट बी भरते हैं, पार्ट बी करने भरने के बाद स्क्रूटनी करते हैं, सबमिट करते हैं, फिर अजाइल प्रो भरते हैं और बाकी के फिर बाकी के जो ई एम ओ है ये ओ है उसको भी हम मतलब फिलअप करते हैं इन्फॉर्मेशन और डाउनलोड करते हैं। होता क्या है कि अजाइल प्रो में जो Prescrutiny का ऑप्शन है कहाँ पे, अजाइल प्रो में है और पार्ट बी में है। जब भी हम किसी भी एक फॉर्म में एडिट करते हैं और Prescrutiny करके सबमिट करते हैं तो हमें मैंडेटरीली दूसरे फॉर्म को भी एडिट करके Prescrutiny करना है और सबमिट करना है। अगर आप एक ही फॉर्म को एडिट करके Prescrutiny करके सबमिट किया है तो फिर ये Prescrutiny का एरर आ जाएगा फ्रेंड्स। ओके, अभी देखिए मैंने क्या किया है कि मैंने पार्ट बी को एडिट किया था और उसको Prescrutiny करके सबमिट किया था, लेकिन अजाइल प्रो को फिर फिर से मैंने एडिट नहीं किया था। ओके फ्रेंड्स, समझ में आ रहा है? देखिए अभी यहाँ पे Prescrutiny का एरर आ रहा है। क्यों आ रहा है? क्योंकि मैंने पार्ट बी एडिट किया था और बाद में जो भी मैंने नेसेसरी चेंजेस करने हैं चेंजेस करके वो Prescrutiny करके सबमिट किया था, लेकिन उसके साथ साथ मुझे अजाइल प्रो भी एडिट करके Prescrutiny करके सबमिट करना पड़ता है, लेकिन मैंने वो नहीं किया। आप भी वैसे ही करते होंगे। आप क्या करते होंगे, एक या तो फिर पार्ट बी या फिर अजाइल प्रो दोनों में से एक एडिट करके Prescrutiny करके सबमिट करते होंगे, लेकिन दूसरा फॉर्म आप एडिट करके Prescrutiny करके सबमिट नहीं करते होंगे, इसलिए आपको क्या आता है, एरर आता है। तो देखिए अब मैं रिसबमिशन आया था मुझे, तो मैं क्या करता हूँ आपको बताता हूँ कि मैंने पार्ट बी तो क्या किया था, एडिट करके सबमिट किया था। ओके, तो देखिए तो मुझे उसके साथ साथ अजाइल प्रो भी एडिट करके प्री स्क्रूटनी करके सबमिट करना है। ओके फ्रेंड्स, मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पे प्री स्क्रूटनी का ऑप्शन रहता है, अगर आपने नोटिस किया है तो। आखिर आखिर पेज में देखिए यहाँ पे प्री स्क्रूटनी का ऑप्शन रहता है। ये खाली दो ही फॉर्म में ऑप्शन रहता है, एक तो स्पाइस पार्ट बी में या फिर अजाइल प्रो में। तो आपको दोनों भी फॉर्म्स एक ही साथ में प्री स्क्रूटनी करना है और सबमिट करना है। ओके, जैसे एग्जाम फॉर एग्जांपल अगर आपने अजाइल प्रो में एडिट करके कुछ चेंजेस किए हैं, प्री स्क्रूटनी करके सबमिट किया है, तो आपको उसके साथ ही पार्ट बी में भी एडिट करके प्री स्क्रूटनी करके सबमिट करना है। फिर फॉर्म्स डाउनलोड करके उसको डीएससी लगा के फिर सारे फॉर्म्स अपलोड करने हैं। ओके, तो प्री स्क्रूटनी का एरर नहीं आएगा। ओके, अब मैं आपको अपलोड करके दिखाता हूँ। ओके, क्योंकि मैंने डाउनलोड करके उसको डीएससी सिग्नेचर लगाया है सारे फॉर्म्स को और मैं अपलोड करने की तैयारी कर रहा हूँ अभी। ओके, तो देखिए अभी मैं कहाँ आ जाता हूँ, अपलोड करना है मुझे। एक तो मैं डाउनलोड करता हूँ, इसके ऊपर डिजिटल सिग्नेचर लगाता हूँ। I N C nine को आपको फिर से लगाने की ज़रूरत नहीं अगर आपने ऑलरेडी लगाया हुआ है तो। ओके, लेकिन आपको दोनों फॉर्म को लगाना पड़ेगा, पार्ट बी को और अजाइल प्रो को। ओके, तो अभी मैंने दोनों भी फॉर्म डाउनलोड करके रखे हैं, इसको मैं डीएससी सिग्नेचर लगाता हूँ और आपको प्रैक्टिकली अपलोड करके दिखाता हूँ। और ये भी दिखाता हूँ कि अभी एरर नहीं आएगा। आपको तो समझ में आया ना कि एरर क्यों आता है, मैंने यही बात इस वीडियो में मैंने पाँच बार बताई है। ओके, तो देखिए अभी मैं क्या करता हूँ, अपलोड करता हूँ। अपलोड करने के लिए कहाँ आना है आपको, my work space में आना है। यहाँ आने के बाद अपलोड ई फॉर्म्स में आना है। अपलोड ई फॉर्म्स में आने के बाद यहाँ पे आपको, अभी मेरे केस में रिसबमिशन है इसलिए मैं रिसबमिशन चूज कर रहा हूँ। आपके केस में अगर नॉर्मल है तो आप नॉर्मल चूज कीजिए और नीचे लिंक्ड फॉर्म पर चेक मार्क लगा दीजिए। ओके, और फार्मा प्रोडक्शन कंपनी में तीन ही फॉर्म अपलोड करने पड़ते हैं, इसलिए मैंने तीन ही फाइल ले लिया है नीचे। ओके, तो देखिए पहले पार्ट में हमें पार्ट बी ऑप्शन सेलेक्ट करना है अपलोड करने के लिए, दूसरे में अजाइल प्रो और तीसरे में एन सी नाइन। ये मैं फार्मर प्रोड्यूसर कंपनी के बारे में बता रहा हूँ। ओके, लेकिन एरर किसी भी कंपनी में आ सकता है, फार्मर प्रोड्यूसर का ही बोल के ये नहीं है। ओके, तो देखिए मैं अब मैं अपलोड करता हूँ तो अभी एरर नहीं आएगा। ओके, क्योंकि मैंने दोनों भी फॉर्म को मैंने एडिट करके प्री स्क्रूटनी करके सबमिट किया था। ओके, तो इसलिए एरर नहीं आएगा। और आपको कभी भी अगर कोई टेक्निकल प्रॉब्लम आता है तो मुझे कॉल कर सकते हैं, मैंने वो नंबर दे दिया है। पेड टेक्नि कंसल्टेशन मिलेगी, लेकिन पेड मिलेगी। ओके, देखिए सक्सेसफुली हो गया है ये सबमिट और इसको कोई एरर नहीं आया है। ओके फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही बस, धन्यवाद, टाटा, बाय बाय।